शरीर की ज्योमेट्री को फिर से व्यवस्थित करने का मतलब है हमारे इस मामूली हाड़ मांस के सिस्टम को एक ईश्वरीय रूप में बदल देना। हमारे इन 114 चक्रों को अगर हम एक खास तरीके से पुनर्व्यवस्थित कर दें तो उन रूपों के लिए एक बिल्कुल अलग संभावना उपलब्ध हो जाती है। तो भारत में ऐसे लोग भगवान कहलाते हैं, जिसे हम ब्रह्मांड कहते हैं या सृष्टि कहते हैं। वो मोटे तौर पर कई रूपों का एक जटिल मिलाप है। ये सभी रूप, ये ग्रह, तारे, ये सारे सिस्टम, ये सब रूप हैं। जब ये रूप समय के साथ विकसित होते होते निपुण बन जाते हैं और लगता है जैसे शाश्वत हों, वो हमारे अनुभव में हमेशा बने रहने वाले इसलिए मालूम पड़ते हैं क्योंकि क्योंकि वो ऐसी सटीक ज्योमेट्री तक पहुँच चुके हैं। ये कोई ऐसी चीज नहीं है जो अचानक हो गई है। इनमें से हर एक रूप समय के साथ विकसित हुआ है। कुछ रूप हैं जो एक सीमा से परे विकसित हो चुके हैं। एक सीमा से मेरा मतलब है अगर कोई रूप विकसित होकर
Beyond what
ऐसी चीजें करने लगे जो इंसान नहीं कर सकते, तब हम उसे एक ईश्वरीय रूप कहते हैं, क्योंकि हर वो चीज जो हमारी क्षमता और सामर्थ्य से परे है वो हमारे अनुभव में दिव्य बन जाती है। तो जब हम दिव्य रूपों की बात करते हैं, एक ईश्वर में विश्वास रखने वाले धर्मों में गलतफहमी ये है
is
कि जो कई रूपों को मानते हैं वो रास्ता भटक गए हैं, यानी कि वो नहीं जानते कि दिव्यता क्या है।
those who
उन्होंने बहुत सारी मनगढ़ंत तस्वीरें बना ली हैं। ये रूप मनगढ़ंत नहीं हैं, इन्हें
by observing
ब्रह्मांड की प्रकृति को देखकर समझा गया है। हमने ये पहचाना कि कुछ रूप ऐसी चीजें कर सकते हैं और ऐसे कंपन और ऊर्जा से भरपूर हैं जो सामान्य इंसानी क्षमताओं से परे है। तब उन सभी रूपों को हमने दिव्य रूपों के रूप में पहचाना। ये रूप नमन करने के योग्य हैं। सबसे बढ़कर ये ऐसे रूप हैं जिनका उपयोग करना हमको सीखना है, यानी हम क्या करें कि इन रूपों का असर हम तक पहुंचे।
these are formed, how
ये रूप जो हमारी बनावट से कहीं ज्यादा सक्षम हैं।
there are natural forms.
इस धरती पर ऐसे प्राकृतिक रूप हैं।
जो इंसानी रूप से ज़्यादा तीव्रता से कार्य कर सकते हैं, या हम इनको जोड़कर नए रूप बना सकते हैं, या हम रूपों का निर्माण कर सकते हैं, रूपों का ऐसा मेल बना सकते हैं जो ऊंचे तरीके से काम करेगा, उससे भी ऊंचा जैसा हम फिलहाल अभी हैं। असल में योग का पूरा सिस्टम सिर्फ अपने खुद के रूप को व्यवस्थित या पुनर्व्यवस्थित करने के विषय में है। ये 114 चक्र जो कि अपने आप में एक तरह के ऊर्जा रूप हैं, अगर हम उन्हें एक खास तरीके से पुनर्व्यवस्थित करें तो वही इंसान जो अब तक सिर्फ हाड़ मांस था, जो जीवन में आदतों की मजबूरियों के भीतर जी रहा है, अचानक एक और ऊंची संभावना में बदल सकता है। ये वो लोग हैं जिन्होंने खुद को या अपने अस्तित्व की ज्यामिति को रूपांतरित करके और ऊंचा बना लिया है, या तो आत्मज्ञान से, या समझ से, या सीधा ऊर्जा या भावना की तीव्रता की मदद से। उन्होंने खुद को एक और ऊंचे ज्यामितीय रूप में रूपांतरित कर लिया है, ताकि उनकी उपस्थिति से ही ऊर्जा का एक बिल्कुल अलग आयाम चारों ओर फैलता है। उन रूपों के चारों ओर एक बिल्कुल अलग संभावना उपलब्ध हो जाती है। तब हम उन रूपों को दिव्य रूप कहते हैं।
So in India, such people get referred to as Bhagwan or there are so many other names which essentially means godlike or divine.
तो भारत में ऐसे लोगों को भगवान कहा जाता है, या ऐसे कई अलग दूसरे नाम हैं जिनका मूल रूप से मतलब है ईश्वर जैसा या दिव्य। इस मानव शरीर की प्रकृति में एक विशेष प्रबंध मौजूद होता है। एक पूरा का पूरा विज्ञान है जो आजकल बड़े अंदाजे लगाने वाले विज्ञान जैसा बन गया है। आजकल सहज ज्ञान का विज्ञान बड़ी बुरी हालत में पहुंच चुका है। ऐसा इसलिए है क्योंकि समाज में आम ईमानदारी का स्तर गिर चुका है। लोग कुछ भी कहने लगते हैं और अनुमान लगाने को सहज ज्ञान माना जाता है, वरना जब भी एक बच्चा पैदा होता था, आमतौर पर भारत में लोग एक सहज ज्ञान वाले व्यक्ति को बुलाते थे जो आकर बच्चे के शरीर की ज्यामिति देखता और बताता, इस बच्चे के जीवन में ये संभावनाएं हैं। सितारों को देखकर नहीं, बल्कि सिर्फ बच्चे के शरीर की ज्योमेट्री को देखकर, बच्चे के शरीर की ऊर्जा की ज्योमेट्री। शायद आप में से ज़्यादातर लोगों ने सुना हो कि कैसे एक आदमी ने गौतम बुद्ध के भविष्य की भविष्यवाणी की थी। उन्होंने कहा, वे या तो एक महान सम्राट बनेंगे या एक महान संत। तो शायद तार्किक दिमाग वालों को ऐसा लगे, अरे ये क्या, ये तो ये या वो वाली बात हो गई।
अगर चित भी मेरी पट भी मेरी, तब तो आप सही ही होंगे। नहीं, वो केवल ये बता रहे हैं कि बच्चे की ज्योमेट्री की तीव्रता को देखकर वो कह रहे हैं कि या तो भौतिक दुनिया में वो महान चीजें हासिल करेंगे क्योंकि वो राजा के बेटे हैं, यानी शायद वो एक महान सम्राट बन जाएं, या क्योंकि वो कुछ विशेष देख पा रहे हैं कि बच्चे में अगर इतनी तीव्रता है तो वो अपना टाइम लोगों पर राज करने में क्यों बर्बाद करेगा, बल्कि इससे अच्छा कि वो उन्हें गले लगा लेगा, जो कि ज़्यादा समझदारी का काम है।
Saying either because maybe why would
वो उन्हें रूपांतरित करेगा, जो कि एक ज़्यादा समझदारी का काम है।
he would rather so
तो उन्होंने कहा इसकी तीव्रता एक सम्राट होने से भी ज़्यादा दिख रही है। राजा का बेटा होने के नाते शायद ये एक सम्राट बने, पर इसकी ज्योमेट्री की तीव्रता को देखकर लगता है कि वे शायद एक महान संत बन जाएं।
when I look at the
खैर, गौतम बुद्ध दूसरी तरह के व्यक्ति निकले। उनकी भविष्यवाणी गलत नहीं थी। अगर किसी वजह से वो ठोकर खा गए होते तो शायद वो एक महान सम्राट बनते, एक विजेता।
great emperor,
शायद वो कई देशों को जीतकर महान सम्राट बन गए होते। बिना कपट, हिंसा और
without
बहुत सारी ऐसी चीजों के बिना कोई महान सम्राट नहीं बनते। ये सब ज्यादातर लोग अपने जीवन में नहीं करना चाहेंगे। एक महान सम्राट बनने के लिए आपको कई ऐसे काम करने पड़ते हैं जो कई समझदार लोग करने को तैयार नहीं होंगे। इसलिए गौतम ने दूसरा रास्ता चुना और वो भविष्यवाणी गलत नहीं थी। भविष्यवाणी यानी उस इंसान ने बीज को देखकर बताया कि ये एक विशाल वृक्ष बन सकता है। तो शरीर की ज्योमेट्री को फिर से व्यवस्थित करने का मतलब है हमारे इस मामूली हाड़ मांस के सिस्टम को एक ईश्वरीय रूप में बदल देना।
that we have
क्या मांस और हड्डी में कोई खराबी है? नहीं, बिल्कुल नहीं। बस उसकी अपनी सीमाएं होती हैं। ये मजबूरी भरा रूप है। क्या मजबूर होने में कुछ गलत है?
is something
नहीं, गलत नहीं है।
wrong if you don't
अगर आपके हिसाब से मुक्त होना अच्छा नहीं है तो मजबूर होना गलत नहीं है। क्या इस धरती पर एक प्राणी होने में कुछ खराबी है? कोई खराबी नहीं है।
it is just that
बस इतना है कि अगर आप कुछ बढ़कर होने की संभावना तलाशे बिना मर गए, तब मानव जीवन को तृप्ति नहीं मिलती। हर एक जीव, चाहे छोटा हो या बड़ा, एक पूर्ण जीवन बनने की आकांक्षा रखता है, क्योंकि एक इंसान इस एक ऐसी संभावना के साथ पैदा हुआ है जो काफी असीम है। इसलिए लोग अपने जीवन में अपनी महत्वाकांक्षाओं और लक्ष्यों को तय करने की कोशिश में लगे हैं, जो एक असीम संभावना है। लोग उसे सीमित करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि उन्हें लगे कि उन्होंने कुछ पा लिया है। अगर वो परीक्षा में पास हो जाते हैं, उन्हें बहुत अच्छा लगता है। उन्हें नौकरी मिल गई, अगर वो लाख रुपए कमा लें, उन्हें बहुत अच्छा लगता है। ये बकवास चलती रहती है। ये ऐसा है मानो लंगड़ों में आप चैंपियन हैं, सिर्फ इसलिए क्योंकि आपके दो पैर हैं।
इंसानी संभावना असीम संभावनाओं के साथ आई है। आप या मैं कभी भी कोई लक्ष्य तय नहीं कर सकते कि अगर मैं ये पालूं तो मेरा काम हो गया। यह अपने आप को गढ़ने का एक बेवकूफ़ी भरा तरीका है। अगर आप अपनी भीतरी ज्योमेट्री को ठीक से व्यवस्थित कर लें तो ये बहुत दूर तक जाने वाली मशीन बन सकती है। भीतरी रूप से कितनी दूर तक जाने वाली? ये पूरी तरह से वो ही व्यक्ति तय करता है, वो व्यक्ति खुद। पर यह दुनिया में कितनी आगे जाती है, ये समय, समाज, सामाजिक संरचनाएँ कई चीज़ों से तय होता है। शायद आप रास्ते में ही गिरा दिए जाएँ, शायद आपको सूली पर न चढ़ाया जाए, पर शायद कोई हाईवे एट पर आपके ऊपर गाड़ी चढ़ा दे। तो हम दुनिया में कितनी दूर तक जाते हैं ये कई चीज़ों से तय होता है, पर हम अपने भीतर कितनी दूर तक जाते हैं ये इस बात पर निर्भर करता है कि ज्योमेट्री की व्यवस्था हमारी समझ, अनुभूति, बोध और इसे व्यवस्थित रखने की हमारी काबिलियत कितनी है। योग आसनों के शुरुआती चरण से लेकर दूसरे अभ्यासों तक का पूरा योग सिस्टम मूल रूप से हमारी ज्यामिति को इस तरह से व्यवस्थित या फिर से तैयार करने के लिए है कि इस तरह से काम करने लगे जिसकी आपने अब तक कल्पना भी नहीं की है, ताकि आप अपनी महत्वाकांक्षाओं से भी परे का जीवन जिएं। आप जिस सीमित समाज में रह रहे हैं उसकी वजह से बेवकूफ़ी भरी महत्वाकांक्षाएं आप में पैदा हो गई हैं। उसके आधार पर अगर आप अपने पड़ोसी से एक कदम आगे हों तो आपकी महत्वाकांक्षाएं पूरी हो जाती हैं। नहीं नहीं नहीं, मैं सिर्फ उतना ही नहीं सोच रहा हूं, मैं पूरे अमेरिका में सबसे अमीर आदमी बनना चाहता हूं। फिर भी आप लंगड़ों में ही हैं या लंगड़ों के बीच ही एक चैंपियन होंगे, बस। तो जैसी परिस्थितियों में हम अभी जी रहे हैं उनके आधार पर एक असीम संभावना को बेवकूफ़ी भरी चीज़ों में जकड़ के रखना ज़रूरी नहीं है।